नमस्कार। हर्बल पॉइंट बेगूसराय की ओर से आपका मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूँ और आपको बताना चाहता हूँ कि हम आपके सामने इस उद्देश्य से खड़े हैं कि आसपास के पेड़ पौधे, जो फल फूल या जो मसाले हैं किचन के, इनके माध्यम से हम आपके तमाम रोगों को दूर करने की बात करते हैं। आप किसी महंगी चिकित्सा पद्धति के पीछे न दौड़ें और आराम से आप इनके गुणों को जानें, अध्ययन करें। मैं तो बताता ही रहता हूँ, या आवश्यकता हो तो आप मुझसे मिले। मैं अनिल कुमार प्रसाद यानी अनिल पतंग, और मेरा टेलीफोन और व्हाट्सअप नंबर है nine four three zero four one six four zero eight. मैं हमेशा उपलब्ध रहता हूँ। आप मुझसे मिल सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं, टेलीफोन पर, व्हाट्सएप पर सलाह ले सकते हैं। तो आज एक फलों की चर्चा तो होती है, आज क्या रोज़ होती है, और जब किसी चिकित्सक के यहाँ हम जाते हैं तो हर रोगों के लिए वो फल खाना आवश्यक बताते हैं, और है भी। फल की चिकित्सा से फल का तो इतना अगर प्रयोग किया जाए, इससे बहुत सारे रोग दूर हो सकते हैं। तो आज हम ऐसे एक फल की बात करने जा रहे हैं जो बहुत आम नहीं है, लेकिन ये फल इसको स्ट्रॉबेरी कहते हैं। स्ट्रॉबेरी इस तरह से पैकेट में या खुला भी बाज़ार में उपलब्ध है, और बिल्कुल काफ़ी ये फल जो आप देखते हैं कि ये लीची से कुछ मिलता जुलता देखने में लगता है, लेकिन वो एक्चुअली वैसा है नहीं। ये तो यहाँ से दबाइएगा तो पूरा चिपक जाएगा, समूचे से खा जाना है। इसके कैसे ये उपजता है, कहाँ से आता है, इस पर चर्चा करना तो बेकार है। आपके सामने तो इसके गुणों की चर्चा हम करें। यह रसीला होता है, स्वाद में कुछ खट्टा मीठा होता है। इसका प्रयोग हम करते हैं, मिल्क शेक बनाते हैं, जेम और आइसक्रीम भी बनाते हैं। सैकड़ों प्रकार के इसके ये होते हैं, लेकिन वो प्रकार से भी क्या मतलब, जो हमारे यहाँ उपलब्ध हो उसका काम करें। इसमें जो मुख्य अवयव पाए जाते हैं वह है protein, fibre, iodine, folate, omega three, fatty acid, potassium, magnesium, calcium, phosphorus, vitamin B, C और के उपस्थित होते हैं, जिसके कारण ये अनेक रोगों के इलाज में उपयोगी है, खास करके हृदय रोग, मधुमेह, कैंसर आदि रोगों के इलाज में काफ़ी सक्षम है। तो आइए सबसे पहले दिल की बीमारी की बात करते हैं। दिल की बीमारी की बात सामने आ ही जाती है क्योंकि हम लोग दिल के बड़े मरीज हो रहे हैं आजकल। जिस तरह से तनावग्रस्त हो रहे हैं, खान पान की जो अनियमितताएं हैं, जिस तरह रहन सहन हमारे दिनचर्या में भी जो विसंगतियां आई हैं, वो सब के सब के कारण दिल की बीमारियाँ होती है, जिसमें इसमें विटामिन बी, सी के कारण यह क्या होता है कि हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, नियंत्रित करता है। फ्लेवोनाइड्स और एंटीऑक्सीडेंट होने के कारण ये शरीर के बैड कोलेस्ट्रॉल को बाहर करता है और आर्टरीज जो ब्लॉक होने का हृदय का नौबत आता है उसको भी ये होने नहीं देता। दूसरा रोग है मधुमेह। मधुमेह देखिए, डायबिटीज, ये आम रोग हो गया है और इसको लोग वो राजसी रोग भी कहते हैं, साइलेंट किलर कहते हैं और कहते हैं एक बार हो गया तो ज़िंदगी भर नहीं छोड़ता। लेकिन मैं दावे के साथ कहता हूँ आपका हुआ तो छूटेगा, एकदम छूटेगा। आप मुझसे मिले, देखिए आपका कैसे छूटता है। इसमें 40 ग्लाइसेमिक इंडेक्स होने के कारण मधुमेह के रोगी आराम से इसको खा सकते हैं। यह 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 ग्लूकोज के स्तर को नियंत्रित करता है और आपको मधुमेह से मुक्ति दिला सकता है नियमित खाने से। आंखों के लिए, आँख की समस्या भी कम नहीं है यहाँ। इसमें एंजाइम भी है और यह एंटीऑक्सीडेंट हुआ होता है, जिसके कारण क्या होता है कि आपके अंदर ये मोतियाबिंद की समस्याएं नहीं हो पाती है। इससे वो सेव करता है, बचाता है अगर आप लगातार प्रयोग करते रहे। मोटापा के लिए, हैं, मोटापा दूर करने के लिए तरह तरह के विज्ञापन निकलते रहते हैं। लोग जिम जाते हैं, क्या जाते हैं, क्या करते हैं, डाइटिंग फाइटिंग क्या क्या करते रहते हैं। लेकिन मैं बताता हूँ कि इसमें विटामिन सी है, जिसके कारण क्या होता है, शरीर का मोटा मेटाबॉलिज्म को बढ़ा देता है और इसके अतिरिक्त कैलोरी जो शरीर के अंदर होता है उसको बर्न करता है, कम करता है। फाइबर की अधिकता होने के कारण शरीर में भूख कम लगती है, जिसके कारण क्या होता है कि हम जो अनावश्यक और बाजारू चीज़ों को खाना शुरू करते हैं उससे हम बच सकते हैं। और ख़ास करके वो होता क्या है कि अब ये तुरंत तुरंत भूख लगा, चले गए बाजार और क्या क्या खा रहे हैं। बाजार में तेलों के बारे में आप जानते हैं कि किसी भी तेल में एक बार अगर आप निकालते हैं तो अच्छा है, लेकिन बार बार उसी तेल से आप अगर उसका वो करते हैं, छानते हैं, तो आपके लिए वो जहर का काम करता है। और बाजार के वो, वो कढ़ाई में न जाने कितने सालों से वो पड़ा हुआ है, डालते जाते हैं, डालते जाते हैं, डालते जाते हैं। खैर, उससे भी बचिए। कैंसर, बाप रे, कैंसर का नाम जब सुनते हैं ना, देखा है शरीर रूह कांप जाता है। किसी का जब वो उस तरह का टेस्ट के बाद वो रिजल्ट आता है कि वो कैंसर का मरीज हो गया है, तो उसके घर में ही नहीं, पेशेंट का भी आधा प्राण तो उसी दिन सूख जाता है। और ये फिर वो सोचता कि मैं कभी ठीक नहीं हो सकूँ। लेकिन धैर्य के साथ कैंसर के मरीज के लिए यह जो है ये एंटीऑक्सीडेंट इसमें फ्लेवोनाइड्स और विटामिन सी आदि जो है इसमें, वो कमज़ोर सेल को सक्रिय करता है। जो सेल कमज़ोर हो जाता है, सेल मरने लगता है, उसको एक्टिव करता है। और इसके कारण क्या होता है कि कैंसर से लड़ने की ताकत मिलती है। हड्डी रोगों के लिए इसमें जो मौजूद विटामिन के, कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये सब जो है तो हड्डियों को मजबूत करता है, खास करके गर्भवती महिलाओं के लिए, उसके अंदर वो पल रहे बच्चों के लिए बहुत ही उपयोगी है। और यह दांतों को सुंदर, मजबूत और चमकदार बनाता है। इसके खाने से आपके दांत भी सुंदर होंगे, मजबूत होंगे, चमकदार होंगे। गोरा काला हो गया, काला गोरा हो गया, इस तरह का विज्ञापन। और शरीर को गोरा बनाने के लिए लोग ना जाने क्या क्या करती हैं, खास करके महिलाएं क्या क्या उसमें लगाती हैं, क्या करती हैं। ये जो आपका ये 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 स्ट्रॉबेरी है, इसकी एकदम दवा है। इसमें आप दो दो तीन स्ट्रॉबेरी लीजिए, इसको मसलिए और मसल के शहद मिला के इसका पेस्ट बना लीजिए। आप आप पेस्ट बना के इसके त्वचा पर 20-25 मिनट तक लगा के छोड़ दीजिए। जब थोड़ा सूख जाए तो उसको सुषुम पानी से धो दीजिए। और सप्ताह में अगर एक या दो बार भी आप करते हैं तो आप आ, का रंग निखरने लगता है, रंग में परिवर्तन आता है। करके तो देखिए, आपके बालों की समस्या बहुत बड़ा है। आज किसी का बाल झड़ रहा है, किसी के बाल असफ़ेद हो रहे हैं असमय पर, और न जाने क्या क्या हो रहा है। इसके लिए आप क्या कीजिए, दो तीन स्ट्रॉबेरी को मसलिए, उसमें नारियल तेल यानी कोकोनट ऑयल और शहद मिला के पेस्ट बनाइए और पेस्ट बना के अपने बालों पर लगा के 20 से 25 मिनट तक छोड़ें उसके जड़ों में, और फिर वो सूख जाए तो उसको धो दीजिए। सप्ताह में दो तीन बार करने से आपको कुछ ही दिनों में असर दिखने पड़ेगा, बाल का झड़ना कम हो जाएगा, बाल का सफ़ेद होना कम हो जाएगा और भी दूसरी चीज़ उसमें वृद्धि होने लगेगी। इसके अलावा ये अनेक रोगों में, जैसे गठिया, गठिया रोगों के लिए उपयोगी है, डिप्रेशन, तनाव, जो आदमी हमेशा तनाव में रहता है, आजकल तो तनाव में लोग रहते हैं, अस्थमा यानी दम्मा, और पेट रोगों में जैसे कब्ज, अम्लता, अपच और गैस की समस्याओं से भी छुटकारा मिला बनाता है। यह स्ट्रॉबेरी है जनाब, और ये स्ट्रॉबेरी का आप प्रयोग कीजिए, भले ही कम मिलता हो आपके यहाँ, लेकिन ढूंढिए और अपने जो फल के जो खास करके आपके वो बेचने वाले हैं उनको बताइए कि हमें स्ट्रॉबेरी चाहिए, और आपको मैं बहुत जगह तो प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, जहाँ कम उपलब्ध है वो आपको मंगा के देंगे और आप इसका प्रयोग कीजिए। मैं उम्मीद करता हूँ ये आपके समस्याओं से आपको छुटकारा दिलाएगा। धन्यवाद।